नमस्कार। कोरोना की जो दो इमरजेंसी वैक्सीन को मंजूरी मिली है, वो दो के दो वैक्सीन भारतीय वैज्ञानिकों की वैज्ञानिकों के द्वारा तैयार की की गई है। हम तहे दिल से आभारी हैं और हार्दिक धन्यवाद देना चाहेंगे, अभिनंदन करना चाहेंगे उनका और उनकी मेहनत को को हम दिल से सलाम करते हैं, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके ये इमरजेंसी वैक्सीन तैयार की है। दिल से अभिनंदन, आभार उन वैज्ञानिकों का जिन्होंने, और ये दो के दो भारतीय हैं। वैक्सीन ये भारतीय वैज्ञानिकों ने ये तैयार किए है। अब वो बात अलग है कि टोटी चोर, टोपीबाज जो अखिलेश यादव है, वो कहता है ये बीजेपी की है। अगर बीजेपी नहीं लेके आ रही थी वैक्सीन तो कह रहे थे वो कोई रास्ता नहीं निकाले कोरोना से मुक्ति के लिए, और अगर आ गई है तो उस पर ये टोटी चोर अब इस तरह के बातें करके हम तो नहीं लगाएँगे ये सरकार, जब हमारी सरकार आएगी तब लगाएँगे। कर इस तरह के लोगों की अब, अब ये आजकल बहुत सारे लोग इनके बारे में भी इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं कि ये दूसरा राहुल गांधी, नेशनल तो राहुल गांधी है और एक राज्य का जो पप्पू है वो उस उस श्रेणी में इसे रखा जा रहा है। खैर इन्होंने इन इनका तो काम है इसी तरह का कुछ काम ये करते नहीं है। राजनीति मिल गई इन्हें, बने बना बनाया इन्हें पृष्ठभूमि मिल गई, आ गई ये बैठ गए कुर्सी पे। जब ज़मीन से उठना पड़ता है इंसान को मेहनत का पता तब चलता है। और जो लोग मेहनत करते हैं उनकी मेहनत की बेइज्जती की है अखिलेश यादव ने, उसको अंदाज़ा नहीं होगा इस बात का जरा सा भी नहीं। उनको धन्यवाद देने का या उनको बधाई देने का तो दूर की बात है, उसको राजनीति से जोड़ गया, उसे अपने गुरूर से जोड़ के रख दिया उसने। और यही वजह है जो जनता इनसे दूर हो रही है, इन्हें ये चीज़ समझ में बिल्कुल नहीं आ रही है। और यहाँ पे अगर इनको सीखना ही है ना, मायावती जी से सीखें। बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती जी ने बहुत अच्छा उन्होंने ट्वीट किया था। उन्होंने बोला कि यहाँ पे जो है पहले तो उन्होंने वैज्ञानिकों को बधाई दी है, वैज्ञानिकों को हर कोई समझदार आदमी वही करेगा, क्योंकि कोरोना महामारी वैश्विक महामारी ने बिल्कुल पूरे विश्व को चपेट में ले रखा था। और आर्थिक हालात क्या हो गए थे पूरी अच्छे अच्छे देशों के हर, और भारत तो वैसे विकासशील देश है, इतनी जनसंख्या वाला देश है, अगर यहाँ पे इसका निवारण जल्द से जल्द होता है तो हम जल्दी बाहर निकलेंगे सब समस्याओं से। जो समझदार इंसान होगा वो बधाई देगा, उनकी मेहनत को सराहेगा, उन्हें उन्हें उनका अभिनंदन करेगा, धन्यवाद देगा, बधाई देगा। लेकिन ये टोटी चोर जैसे लोगों से, जैसे नेताओं पे के जो छिचोरी तरह की राजनीति करें, इनसे बचने की ज़रूरत है। मायावती जी ने पहले तो बधाई दी उन्होंने, फिर उन्होंने ये भी बोला कि सर्व समाज में, सर्व समाज का मतलब हर वर्ग, जैसे कोई छोटे कोई वैश्य वो हैं, राजपूत, पंडित जो भी हैं, निम्न वर्ग के जितने भी जाते हैं, हर सर्व समाज में जो भी गरीब है, उन्हें ये वैक्सीन मुफ़्त दी जाए। उन्होंने बहुत अच्छी बात की है, क्योंकि पैसे वाले आराम से लगा सकते हैं, लेकिन जो लोग गरीब हैं, हर समाज में जो बहुत गरीब हैं, सर्व समाज में, उन्हें ये वैक्सीन मुफ़्त दी जाए और इसकी सख्त ज़रूरत भी है। और ये भी, ये हम भी कहना चाहेंगे कि ये ये गरीबों को मुफ़्त दी जाए, क्योंकि गरीब के लिए वो भी इस आर्थिक हालात में जब देश के बहुत ज़्यादा ख़राब है, लोगों के लिए रोटी जुला, जुटा पाना मुश्किल हो रहा है तो इतनी महँगी वैक्सीन लगाना उनके बस का नहीं होगा। तो इसलिए उन्हें ये मुफ़्त दी जाए। हाँ जो जिन्हें भगवान ने बहुत दे रखा है, जो सामर्थ्य रखते हैं तो उन्हें उनसे इसकी कीमत ली जाए। ये काम सरकार को करना चाहिए और मायावती जी ने के साथ साथ सभी लोगों ने इसकी सराहना की है और बधाई दी है। मायावती जी के लिए मैं इसलिए ज़्यादा उनकी बात कर रहे थे क्योंकि अखिलेश यादव ने जिस तरह की छिछोरी बातें की है, आजकल बहुत गालियाँ पड़ी हैं उन्हें ट्विटर पे और सोच भी नहीं सकते कि वो इतनी घटिया बात कैसे कर सकते हैं। एक बीमारी को, इतनी बड़ी बीमारी को वो राजनीति से जोड़ के देख रहे हैं। अपनी बुआ से कुछ सीख लो तो यही कहना चाहेंगे। और इस तरह की छिछोरी तरह के राजनीति करने वाले लोगों से बचने की ज़रूरत है। और एक बार फिर से दिल से आभार, धन्यवाद और ढेर सारी बधाई के पात्र हैं हमारे वैज्ञानिक जिन्होंने दिन रात की मेहनत से ये वैक्सीन तैयार की है। हम उनके हमेशा आभारी रहेंगे क्योंकि कोरोना ने कहर मचा रखा था। नमस्कार। वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आने वाली वीडियो की जानकारी के लिए घंटे।